मेरे पैरे देशभाचियों, इस समय सावन का पवित्र महिना चल रहा है। सदासिव महदेव की साधना आरातना के साथ ही सावन हर्याली और खुशियों से जुड़ा होता है। इसलिए सावन का अध्यत्मिक के साथ ही सांस्कृतिक द्रश्टिकोंड से भी बहुत महत्परा है। सावन के जूले, सावन की महदी, सावन के उत्सव, यानि सावन का मतलब ही आनन्द और उल्लास होता है। साथियों, हमारी इस आस्था और इन परंपराओं का एक पक्ष और भी है। हमारे ये पर्व और परंपराएं हमें गतिशिल बनाते हैं। सावन में सिव आराधना के लिए कितने ही भक्त कावड यात्रा पर निकलते हैं। सावन की वज़े से इन दिनों बारा जोतर लिंगों में भी खूब स्रधालू पहुँच रहे हैं। आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि बनारस पहुँचने वाले लोगों की संख्या भी रिकॉर्ड तोड रही है। अपकाशी में हर साल दस करोड से भी जादा परियटक पहुच रहे हैं। अयुद्या, मथुरा, उज्जेन जैसे तिर्थों पर आने वाले स्रधालू की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। इससे लाखों गरीबों को रोजगार मिल रहा है। उनका जीवन यापन हो रहा है। ये सब हमारे सांसकृतिक जन जागरण का परणाम है। इसके दर्षन के लिए अब तो पूरी दुनिया से लोग हमारे तिर्थों में आ रहे हैं। मुझे ऐसे ही दो अमेरिकन दोस्तों के बारे में पता चला है जो कैलिफोनिया से यहां अमरनात यात्रा करने आये थे। इन विदेशी महमानों ने अमरनात यात्रा से जुड़े स्वामी विवेकनन के अनुभवों के बारे में कहीं सुना था। उससे उन्हें इतनी प्रिणा मिली कि खुद भी अमरनात यात्रा करने आ गये। यही से भगवान भोले नात का आशिरवाद मानते हैं। यही भारत की खास्यत है कि सबको अपनाता है, सबको कुछ न कुछ देता है। यही ही ऌता है। झाल झाल